प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने दिल्ली में विश्व धरोहर समिति के छियालीसवें सत्र का उद्घाटन किया। इस दौरान pmmodi ने कहा कि विश्व धरोहर समिति भारत के लिए गौरवशाली उपलब्धि है। PM के साथ समारोह में यूनेस्को की महानिदेशक आड्रे अजोले भी मौजूद रहे। बता दें कि भारत पहली बार विश्व धरोहर समिति की बैठक की मेजबानी कर रहा है। इसमें 150 से अधिक देशों के 2000 से ज्यादा अंतर्राष्ट्रीय और राष्ट्रीय प्रतिनिधि भाग ले रहे हैं। भारत मंडपम में यह सत्र 21 जुलाई से 31 जुलाई तक चलेगा। वहीं केंद्रीय संस्कृति और पर्यटन मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत ने भी विश्व धरोहर समिति की बैठक में आए हुए सभी अतिथियों का स्वागत किया। शेखावत ने कहा कि pmmodi ने इस सम्मेलन में आकर समारोह की गरिमा को बनाए रखने का काम किया। केंद्रीय मंत्री ने कहा कि pmmodi के नेतृत्व में बीते साल जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन का आयोजन किया गया था। इसके बाद पूरी दुनिया का ध्यान भारत पर केंद्रित हो गया था। इससे विश्व का भारत के प्रति नजरिया बदला। एक तरफ इस सम्मेलन में आधुनिक ज्ञान और विज्ञान में भारत के कौशल का मार्गदर्शन होगा। इसके साथ साथ भारत की समृद्ध सांस्कृतिक विरासत, गौरवशाली इतिहास से जुड़ी ऐतिहासिक धरोहरों और उनके रखरखाव से जुड़े भारत सरकार के गंभीर प्रयासों को भी विश्व पटल पर दर्शाने में सफलता प्राप्त होगी। भारत अपनी सांस्कृतिक विविधताओं के लिए विश्व भर में अलग स्थान रखता है।
वर्ल्ड हेरिटेज कमेटी का ये कार्यक्रम भारत के लिए एक गौरवशाली उपलब्धि से जुड़ा है। मुझे बताया गया है कि हमारे नॉर्थ ईस्ट india के ऐतिहासिक मोइदम यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज सूची में शामिल होना प्रस्तावित है। ये भारत की 43rd वर्ल्ड हेरिटेज साइट और नॉर्थ ईस्ट india की पहली धरोहर होगी, जिसे कल्चरल वर्ल्ड हेरिटेज का दर्जा मिल रहा है। मोइदम अपनी विशेषताओं के कारण बेहद खास है। मुझे विश्वास है वर्ल्ड हेरिटेज सूची में आने के बाद इनकी लोकप्रियता और बढ़ेगी।